जब ये मुख्यमंत्री पद पे थे, जब मुख्यमंत्री पद पे थे और जब इनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, ये खुद मेरे ख्याल से उस वक्त आप अपने आप से भी लड़ रहे थे और अपने ऊपर बनाए गए प्रेशर से भी लड़, लड़ रहे।
बावजूद उसके अपने घर को नहीं भूला हम।
हम्म।
हम नौ महीना के समय में अपने गांव रिमोट एरिया में जाके तीन दिन रहे हम। हमारे लिए फोर्स लग जाता था, उसको हम अवॉइड किया कि नहीं, कोई फोर्स यहाँ पर नहीं रहेगा। लगता था कि पाँच किलोमीटर से लगातार एकदम लोग फोर्स रखे हुए था और हम कहा कि ये फालतू है, अरे दो चार पाँच को फोर्स रहने दो। हम उस समय भी, आज भी हम अपने घर पर रहते हैं।
मैं मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको रोकूंगी, मैं इनसे जानना चाहूँगी उस वक्त क्या स्ट्रगल कर रहे थे और आपने कैसे इनका सपोर्ट किया? मतलब जब ये मुख्यमंत्री पद पे थे तो खुद लड़ रहे थे, इनके ऊपर मंत्रियों का था, nitish kumar का था, उस वक्त आपने इनकी कैसे सहायता की?
कोई अथी नहीं, कुछ नहीं करते हैं बेटा, नहीं।
कुछ नहीं किया आपने। किस तरीके से आपकी मदद करती थी? सिर्फ घर अच्छे से संभाल?
नहीं, इसलिए मदद करती थी, ये कहने में यह रही है, जैसे अगर घर का वातावरण विषाक्त होता और बात होती तो शायद हम फ्री नहीं रहते।
हाँ। हम्म।
ये टोटल जो हम खेती करते रहे हैं, हमारा खेती एक ये था, मामूली खेती दोनों भाई मिलके बना लिया था।
हम्म।
और जब उन्नीस सौ नब्बे में हम चुनाव हारे और पंचानवे तक हम इधर उधर रहे, सबको यही कहता था कि अब जीतन मांझी धरातल पर आ गया।
अच्छा।
लेकिन उस समय खेती डट के हम करते थे, हमको दो लाख अढ़ाई लाख रुपया सालाना खेती से बचत होती थी और उसी से हमारी गाड़ी चलती थी, नौकर रहते थे, सब काम करते थे।
हम्म।
जब हम फिर आ गए राजनीति में तो she was the ladies की सारा घर का भार इन्होंने संभाल लिया।
हम्म। हम्म।
एक खेत में झाता लेकर के खड़ी रहती थी, जब क-, वो रबी का फसल होता था, हम मना करते थे क्यों इतना धूप में आप थे, तो नहीं चुरा लेगा तो, तो ऐसा होता था।
हम्म। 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 अच्छा, मतलब मुख्यमंत्री की पत्नी आप जरूर हो गई, लेकिन आम, अ, महिलाओं वाला वो जरूर था कि नौकर चाकर कहीं चुरा ना ले, है ना?
हाँ हाँ हाँ, तो वही ना करे।
हाँ, यही के चलते हम खेत में अगोर के रहते थे,
हाँ।
और उतना ही नहीं, और उतना ही नहीं, जब वहाँ से आ जाता था तो थ्रेसिंग होता था तो बारह बजे रात तक के वो रहती थी वहाँ पर, ललटेन जला करके, उसमें बिजली नहीं थी कि
छाता लगा कर के। हाँ?
अच्छा,
कोई ले न जाए, जब तक के नहीं वो गेहूँ चल जाता था घर में तब तक रहती थी ये।
आपको कभी एहसास नहीं हुआ अब तो आप मुख्यमंत्री की पत्नी बन गई, अब ये सब क्यों करें?
नहीं बेटा, हमको कोई अफसर अथी नहीं है कि घमंड है कि हमको मुख्यमंत्री के हम औरत हैं।
हम्म।
हम अपना खेती जो करते हैं सो करते रहे।
अच्छा।
अब आज भी करते हैं बेटा, इतना बूढ़ी भी हो गई, पूछ लीजिए इनको से,
हाँ, इसके बावजूद आप खेती में वैसे ही छाता लेके जाती हैं और पूरा धान चावल सब समेटती हैं।
सब समेटते हैं।
समझते तो ये है कि हमारी आवश्यकता होती है कि अभी रहें, सेवा की ज़रूरत होती है, लेकिन जब दो चार दिन हो जाता है तो कहते हैं क्या वो धान मर रहा होगा, वो गेहूं मर रहा होगा, वो पैसा नहीं मिला, वो जानवर का चारा नहीं आया, तो she fled away to home.
इतनी सहूलियत के बाद भी, इतने गाड़ी हो गए, अब तो अ, सर अ, मतलब भगवान की दया से सब कुछ आ गया आपके पास, इसके बाद भी आपको इन सब चीज़ों की चिंता है?
चिंता है गरीबी हालत का।
हाँ।
पहले कैसे समय है, आज का कैसे समय है। तो समय के जब तक शरीर चलते हैं, तब तक के हम निभाएँगे, अपना करेंगे काम।
तो ज़मीन से जुड़े रहेंगे।
बाल हाँ ज़मीन से तो एकदम जुड़े। इन साल का समय है का एकदम मारा है। फिर भी हम मोटर से, फीटर से गेहूँ धान पटवा करके अभी बीस बीघा धान रोपवा दी।
20 बीघा वैसे मामूली नहीं होता, आप अकेले महिला होके 20 बीघा अगर ये रोपवा ले रही हैं सर, तो it's a big achievement for you.
Of course
One man army आपके साथ चल रही है।
that is why I am inspired to be go ahead. Neither हम फंस जाते घर में, और वो भी नहीं है, वो भी है अपने बेटों से, चूँकि इनके बेटा बेटी अलग हैं और एक संतोष अलग है।
जी। हम्म। जी।
फिर मेरा छोटा भाई जो इंस्पेक्टर था, ही इज़ नो मोर, दुनिया चला गया, उसके बेटे हैं, उसका पोता है, सबको कॉर्डियल वातावरण में रख करके आज भी शी इज़ गोइंग अहेड.
अच्छा। हाँ, हाँ।
कोई नहीं कर सकता है कि साहब वो सतेला बेटा है कि सतेला बेटी है, उसके लिए ज़्यादा चिंता करता है।
अच्छा।
वो भतीजा है जो हमारा भाई छोटा है, उसके बेटा बेटी के लिए कल हम चिंतित तो बड़े अपने खुश हो रहे थे कि जब अपने बेटी से या किसी से बात कर रही थी तो ये पूछ रही थी कि मोनू और कीटू कैसा है।
हाँ। अच्छा।
मोनू कीटू हमारा छोटा भाई का बेटा थी, बेटा का पोता है, तो उसके बारे में she is having due care and proper care for all.
अच्छा। अच्छा।
हाँ, she she did not differentiate कि हु इज़ माई सन और who is my step son और who is my cousin son.
आपकी असली शक्ति जो है यहाँ है।
Right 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 your say and that's why हम अपने समाज के लिए अपने के लिए सोचते हैं, घर के लिए कभी कोई चिंता नहीं।
सर समाज से याद आया वो वाला वो लाइन, चिकन मत खाओ उससे ज़्यादा मूसा खाओ वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। और अभी बातों बातों में आप बता भी रहे थे मैडम बहुत टेस्टी बनाती भी हैं आपके लिए।
नहीं देखिए, वो एक ऐसी बात है कि खान पान में आज जैसे लोग कहता है ना कि अमुक चीज़ खाना चाहिए, अमुक चीज़ खाना चाहिए, लेकिन हमारा समाज जो शुरू से ही हेल्दी जिसको कहा जाता है, कम खाना में भी और इल व्यवस्था में रहने पर भी वो उसका जो लॉन्गविटी है कोई कम नहीं है, वो ज़्यादा है।
जी।
अब इधर कुछ घटा है इसलिए कि वो शराब सेवन करते हैं, ऐसा शराब जो बनता है उसमें मैकेनिज्म या क्या क्या मिला करके देते हैं जो कि पॉइजनस हो जाता है, केमिकल। नहीं तो पहले जो शराब बनती थी उसको हम लोग जानते हैं कि वो पीता था तो वो उसके लिए न्यूट्रिशन का काम करता था। और उसमें जैसे पिग है उसके मांस खाते थे लोग, यही चूहा है उसके मांस खाते थे, ढौसा है बेंग जिसको फ्रॉग कहते हैं उसके मांस खाते थे, और ये खा करके लोग हिष्ट पुष्ट रहते थे।
अच्छा।
हम और जो मुर्गी है जिसको हम लोग उसमें देहाती चिकन है, अब तो वायरल हो जाता है, इसमें तो अनेक केमिकल बात है, इसको नहीं खाना चाहिए। हाँ हाँ, और वो जो पुराना देसी है, आज भी हम जाते हैं तो इनसे कहते हैं कि भाई हमारे लिए देसी लाइएगा।
इंसेक्टिसाइड्स बहुत। नहीं, वो वो मैम से मैं जानूँगी रेसिपी।
हाँ।
वो मूसा का फ्रॉक का रेसिपी बताइए आप कैसे वो फ्रॉक को आप क्या कहते हैं, धौसा, धौसा कैसे बनाते हैं और मूसा कैसे बनाती हैं?
वो जैसे मुर्गा बनता है ना बेटा, हाँ वैसा ही बना देते हैं।
वैसे ही।
बाकी बनाने वाला कोई बना करके दे देते हैं तो हम खाली मीट का फ्राई कर देते हैं, काटने वाला दूसरा है।
उसको काटने का
अच्छा, मतलब वो कैसे, मतलब जैसे मूसा को मेरी थोड़ी सी इंटरेस्ट जाग गई है, ऐसे आप चूहा को पकड़ते होंगे तो उसके स्किन को हटा देते होंगे, जो ऊपरी उसका ये कवर होता है स्किन।
हाँ। नहीं नहीं, कवर वो नहीं छू, उसका झोल करके
हाँ। हम्म।
अग्नि में, आग में उसको ये किया जाता है, उसका जितना भी रोआ है सब जल जाता है।
झोलल जाता है, आग में धरा करके, अब उसका ऐसे ऐसे करके साफ करके।
और वो साइंटिफिक भी है कि जितना कीड़ा मकोड़ा उसमें सब रहेगा सब जल जाएगा,
अच्छा। हाँ। हाँ, वो ऊपरी। हाँ हाँ।
जल जाएगा,
ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद उसको धो करके उसको फिर डिवाइड करते हैं पीस पीस टू पीस, उसके बाद फिर उसको बनाता है।
पीस कर करके, हाँ फिर जैसे मुर्गा बनता है वैसे ही बना देते हैं।
मेरे ख्याल से ये
खाते हैं नहीं बाबू,
हम्म, हम्म।
आप तो नहीं खाती, लेकिन सर बड़े चाव से खाते हैं।
बाकी बना
सर का फेवरेट डिश क्या है, अब आप बता दीजिए। सबसे अच्छा इनको खाने में क्या लगता है?
इनको ज़्यादा मी, मीट पसंद है।
मटन सर आप बहुत खाए।
नहीं, मटन नहीं, मीट, मीट का मतलब चिकन, चिकन।
अब मट, मटन अब छोड़ दिए, पहले मटन।
अच्छा, चिकन, मीट मतलब चिकन।
हम्म।
अच्छा, तो चिकन आपको ज़्यादा अच्छा लगता है।
आज ही एडवाइस किया गया कि हम फिश खाएं ज़्यादा।
हाँ, वैसे फिश तो हेल्दी है सर, लेकिन वो मूसा और फ्रॉग वाला आप रेसिपी भारत को दे दीजिए कि आप भले अगर आप गरीब है तो क्या है, चिकन नहीं है, लेकिन आप मूसा खाएं।
हाँ, लेकिन नहीं, देखिए दुनिया क्या है, अभी आप बिहार में जाइएगा तो यहाँ बाज़ार में भी मूसा बिकता है, लोग चुरा करके उसको खरीदते हैं और बढ़िया चाव से खाते हैं।
जी। अच्छा, सच में?
जी सच में, देहात में जब धान का फसल कटने लगता है उस समय गरीब लोग, खास करके हमारा समाज लोग चूहा मारते हैं और मारते हैं तो दो किलो चार किलो, तो उसमें आधा किलो या दो अढ़ाई सौ ग्राम अपने लिए रखते हैं, बाकी वो बेचते हैं दो सौ रुपये किलो, तीन सौ रुपये किलो बिकता है।
हाँ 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 हाँ। हम्म। बड़ा महंगा ये तो बिक।
हाँ, महकता है। लेकिन यही है कि दुनिया जैसे पहले मुर्गा लोग नहीं खाते थे और चुरा चुरा खाते थे, अब अब सब खाने लगे।
हाँ हाँ।
उसी प्रकार से आज मूस है, लोग खाते हैं लेकिन चुरा चुरा के खाते हैं।
बताते नहीं। अच्छा।
हाँ, पिग्स है, आप चलिए बाज़ार लगते हैं, उसमें जात का पैसा और पॉलीथीन बिक देते हैं, आएंगे तो दे देना, तो आज शेर किलो जितना का है वो ले लेते हैं और जाके घर में बना के खाते हैं।
हम्म। अच्छा, बाहर बोलेंगे नहीं।
लेकिन बाहर कहिएगा कहना है ए सुअर खाने वाला बड़ा नीच होता है, चूहा खाने वाला नीच है, लेकिन हम लोगों से ज़्यादा वो खाते हैं।
हम्म। अच्छा, ये तो ठीक है।
जी हाँ, यही बात।
तो इतने देर में हमने जो समझा, जतन से जीतन आप पहुंच गए और आपने पूरा डेट वाइज अपने पॉलिटिकल करियर को बताया कि कांग्रेस, फिर जी जनता दल और फिर आप आरजेडी में भी आपने किस्मत आजमाई, उसके बाद जेडीयू और अब फिर से महागठबंधन।
फिर नहीं, अपना है हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर
ये तो आपने पार्टी, इस पे तो हम बहुत बाद में जाएंगे, लेकिन महागठबंधन और है।
अभी और है।
अब चलिए, अब एकदम चलते चलते हो जाए, एक, एक फटाफट हो जाए।
हाँ।
और क्या है पॉलिटिक्स में इंटरेस्टिंग जो हम अभी भी बहुत सारे चैप्टर्स आपका देखने के लिए एकदम बेताब है कि और कितने चैप्टर्स हमें पढ़ने को मिलेंगे आपने।
जैसे देखिए इस कहानी को सुन लीजिए कि जब हम कांग्रेस में थे और कांग्रेस का आइडियोलॉजी आज भी हमारे नस में है, खून में है, लेकिन वहाँ पर कुछ बैड लीडरशिप हो गए जो जानबूझ करके हमको हैकल करना चाहते थे या नीचा करना चाहते थे।
मिसलीड कर रहे थे।
उसको अवॉइड करने के लिए हम that was year 1996 कि when I join Janata Dal with Lalu Yadav.
हम्म। जी।
तो लालू यादव से इसलिए उस समय मुखातिब हुए कि उस समय उन्होंने नारा दिया था गरीबों के बारे में, एक सामाजिक न्याय की बात कही थी और ये बात सही थी कि जो आदमी थाना पर नहीं जाता था, जो पुलिस से डरता था, वो लोग लालू यादव के रिजिम में डट करके अपना काम कराता था, बोलता था।
हम्म। हम्म, हम्म।
ये हमको थोड़ा इंस्पायर किया और इसीलिए हम वहाँ ज्वाइन किया और ज्वाइन किया नाइन्टी सिक्स में, तो फिर नाइन्टी एट में हम विधायक भी बने और 2005 तक हम उन्हीं के साथ, हाँ हाँ जो भी हुआ, हाँ तो नहीं किस्मत को पहले कहा, उन्नीस सौ अस्सी के पहले भी हम मिनिस्टर थे, दो बार एमएलए थे, बीच में ड्रॉप आउट हुआ, वो भी दूसरी कहानी है।
हम्म। हम्म। किस्मत आपकी असल में वहीं से चमकी। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
लेकिन जब वहाँ हुआ तो उन्होंने एक लिंक जुटा कि 2000 में फिर हम चुनाव जीत गए, अंठानवे में बाई इलेक्शन में हम चुनाव जीते तो मंत्री बने, फिर 2005 में हम जीते तो मंत्री नहीं बने, 2000 से लेके 2005 के बीच में वो राष्ट्रीय जनता दल में ही हम थे।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म।
लेकिन जब 2005 में हमको टिकट उसने नहीं दिया तो नीतीश, nitish kumar जी ने हमको ऑप्ट किया, बुलाया, कहा कि आप जो कहते हो वही हम करेंगे।
हम्म। जेडीयू।
हमारा कहना यही होता था कि साहब गरीब तबके के लोग हैं जिनके लिए जैसे इंदिरा आवास बनाते हैं, इंदिरा आवास में करप्शन है, करप्शन है या तो जो पैसा मिलता है,
जी। हम्म। आ, नीतीश जी की जो पॉलिटिक्स है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा रुकती हूँ। उन्होंने आपको बुलाया, कहा आप जो कहेंगे हम वही करेंगे, लेकिन, लेकिन जब आपको उन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया तब उनकी ये लाइन नहीं थी।
हाँ निश्चित, अगर ये लाइन रहती तो फिर ब्रेक होने का कोई सवाल ही नहीं था।
हम्म।
ब्रेक होने का उनको तो आज तक हम लोग यही समझते हैं, अभी भी कहते हैं कि हम जो कुछ भी हैं चाहे गलती ही सही, वो nitish kumar के चलते हैं।
हम्म। हम्म।
और nitish kumar को हम कहते हैं, एक बार हम मिले थे बीच में, हम कहा नीतीश जी आप तो हमारा भाग्य बदल दिया, हमारा परिवार का आप इतिहास बदल दिया, लेकिन एक किसने आपको कहा था कि कहने को कि हम जीतन मांझी को मुख्यमंत्री बनाए, हमारी सबसे बड़ी गलती थी।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
ये शब्द आज भी चुभता है और यही है कि हम डिजोन करते हैं कि इसका मतलब है कि आप लालच से हमको बनाए थे, इंस्ट्रूमेंटल बनाए थे, टूल के रूप में बनाए थे।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इतनी बात आप कर सकते हैं, तो आप पढ़े लिखे हैं तो हम भी पढ़े लिखे हैं।
जी।
ये अलग बात है कि आप कौन समाज के हैं, हम कौन समाज के हैं, लेकिन आपसे तनिक भी कमज़ोर हम नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन आप ये कह करके जो किया, अब कहने में शर्म लगता है कि नीतीश जी ने हमको बनाया और बड़ा आदमी हमको बनाया, आज भी है, आज है अगर ये रूम है तो एक सीएम के रूप में है, नहीं था तो देखे ना कि कल क्या हुआ, आप ही लोग पूछ दिए तो हम कहा कि हमको क्या he that is down needs spare no fall, हमको क्या, हमको बरामदा में भी रख देते तो हम रहते।
हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म।
लेकिन ये किसी भी सरकार के लिए, किसी भी वैसे पदधारी के लिए एक कलंक की बात नहीं है कि उसको इस तरह से रखा जाए।
बिल्कुल, इंसल्ट।
हाँ, फिर वो लोग सुधारा तो देखिए यहाँ दिया, हम मांगने नहीं गए, यहाँ दिया।
हम्म। हम्म।
तो मेरा कहने का मतलब है कि आज जो भी हैं तो nitish kumar के चलते हैं, लेकिन nitish kumar ने ये कह करके भारी गलती की कि जीतन मांझी को मुख्यमंत्री बनाया, तो गलती।
हम्म। जी। लेकिन मुख्यमंत्री बनाने के पीछे मंशा क्या थी आज आप?
हम कहा मंशा ये थी कि हम जो कहेंगे, ये भुइयां मुसहर का आदमी है, भुइयां मुसहर बहुत सीधा होता है, जो हम कहेंगे वो करेगा। ये
और जब आप अपने ऊपर आ गए, जब आप अड़ गए कि नहीं अब बस बहुत हो गया, मेरी भी इच्छाएं हैं।
हाँ हाँ, तो यही उनको, उनके और उनके लोगों को, जैसे खास करके ठेकेदारों की बात हुई, ठेकेदारी में हमने कहा उस समय, आवाज़ भी कहते हैं कि आज बिहार में एस्टीमेट घोटाला चल रहा है।
हम्म। हम्म।
एस्टीमेट घोटाला क्या है कि एक सड़क जो बिहार के इंजीनियर बनाते हैं एक किलोमीटर, वो डेढ़ करोड़ में होता है, लेकिन एक कंसल्टेंट बुलाते हैं महाराष्ट्र से, सूरत से, कलकत्ता से, अब सात करोड़ तक।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म।
तो ये जो डिफरेंसेज हुआ साढ़े तीन करोड़ और चार करोड़ का, यही एस्टीमेट घोटाला है।
हम्म। मैं थोड़ा सा आपको रोकूंगी चूँकि समय बहुत, अ, मैं हम जितना बातें करेंगे मेरे ख्याल से और नया नया अध्याय जुड़ता ही जाएगा।
तो
लेकिन मैं ये जानना चाह रही हूँ, अगर एक, एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपके सामने रख दूँ, आज बिहार में आरजेडी है, आपको पता है क्या स्थिति, चूँकि आप बहुत ज़्यादा क्लोज हैं आरजेडी के, जेडीयू को भी आप देख रहे हैं, बीजेपी को भी आप देख रहे हैं, कांग्रेस को भी द-, देख रहे हैं, और आपने अपनी पार्टी भी बनाई, और, अम, ठीक है आप अपने पार्टी का स्टैंड भी बहुत अच्छे से रख रहे हैं और लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन इतनी सारी, मतलब अगर मुख्य धारा के पॉलिटिक्स में देखें तो एक, अ, लोजपा और, अ, उपेंद्र कुशवाहा की भी पार्टी है, सभी पार्टियां हैं, इन सब के बाद भी आपको नहीं लगता बिहार की पॉलिटिक्स कहीं पिछड़ रही है? और क्या क-, कर रही है ये पार्टियां, कहाँ है इनका विजन?
देखिए, इस संबंध में हमको यही कहना है कि हम जो सोचते हैं उसके अलग सब लोगों का सोच है। सब लोग सोच रहे हैं कि कौन मुख्यमंत्री होगा, किसकी सरकार बनेगी।
हम्म, हम्म,
और हम और हमारे लोग अभी 9 अगस्त को हम सदस्यता अभियान चला रहे थे, तो you can't imagine कि जो फटा कपड़ा पहन के आया है वो काला कलूटा लोग आया है। ही सजेस्टेड मी कि आप चौंतीस निर्णय लिया है, जनमानस में वो घुर रहा है। एनडीए की ओर जब सोचता है तो लोग कहता है कि वो झूठी राष्ट्रीयता, धार्मिकता और हिंदुत्व की बात फैला करके वो वोट लिए हैं और इस ओर ले जाना चाहते हैं। अगर हिंदुत्व की बात होगी तो कहने का मतलब कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य ही राज करेगा, शूद्र लोगों के राज नहीं होगा। तो इसलिए वहाँ भी आपको जाना नहीं चाहिए। दूसरी बात, जो अभी जहाँ महागठबंधन में है, महागठबंधन के बारे में भी लोग कहते हैं कि महागठबंधन के लोग से ही हम लोगों की झगड़ा है, चाहे भूमि विवाद का मामला हो, चाहे महिलाओं के साथ बलात्कार का मामला हो, या मारपीट का मामला हो, या डकैती का मामला हो। अगर सौ इवेंट होता है तो साठ इवेंट वर्सेज उन्हीं लोगों का होता है। इसलिए उनके साथ आप मत रहिए। भूमि क्रय भूदान की चाहे सीलिंग की ज़मीन वही लोग करते हैं। आप अकेले चुनाव क्यों नहीं लड़ते हैं? आप अगर अकेले चुनाव लड़िएगा तो जो आपने काम किया है उसके बदौलत आपको वोट मिलना मिलना है। और इसी लाइन पर बहुत गूढ़ बात उन लोगों ने बताया कि आप दो बार दोनों चक्कर में रह गए, न आपको तो पार्टी का एफिलिएशन मिला और न दो दो सीट आप जीत सके, तो इसका मतलब है कि पार्टी हमारी ख़त्म। तो इसलिए पार्टी को रिवाइव अगर करना है तो कांशी राम जिस प्रकार से समूचे हिंदुस्तान के पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूंसी में लड़ गए थे और यही कहा गया था कि पागल हो गया है, और वो हंसते थे और हंसते थे तो उन्होंने गोल प्राप्त कर लिया, एको सीट नहीं आया, लेकिन दो परसेंट वोट टोटल आ गया, उनकी मान्यता मिल गई। आज हमारे लोग यही सजेस्ट कर रहे हैं, आप अकेले लड़िए ना।
तो हम यही देखने जा रहे हैं कि Jitan Ram Manjhi अपनी पार्टी को हर राज्य में लड़वाएंगे और अपनी अहमियत दर्ज करवाएंगे।
निश्चित रूप में हमारी हर जगह बात है, एक ही चीज़ की कमी हमारे पास है, वो फाइनेंस है। फाइनेंस कम है, इसके चलते थोड़ा सा हम संकोच में आते हैं, लेकिन जो जो कार्यक्रम हम आज अपनाया है, मेरा कार्यक्रम अच्छा से हुआ है। जो काम एक करोड़ में लोग करता है, हम पाँच लाख चार लाख में कर लेते हैं और वो पैसा जुड़ जाता है। आज वही चीज़ को हम अपनाने जा रहे हैं इन स्विंग इलेक्शन में कि हम अपने लोगों के कथनानुसार हम सभी सीटों पर लड़ने का प्रयास करेंगे। चुनाव जीत गए सो फार सो गुड, नहीं जीते तो पाँच परसेंट वोट तो हमको आना ही आना है। इसका मतलब हमारी पार्टी की मान्यता मिल जाएगी, तो फिर आगे होगा, देखा जाएगा। हम नहीं हैं, मान लिया हमारा उम्र है, <coughs> कुछ दिन के लिए हम हैं, फिर हमारे जितने लोग हैं वो लोग आगे कैरी आउट करेंगे।
अब उम्र की बात आपने कर ली, ऑब्जर्वेशन बहुत है आपके पास, एक्सपीरियंस बहुत है आपका पॉलिटिक्स में। आप सच में देखते हैं महागठबंधन का चेहरा तेजस्वी होगा? एक छोटा सा रिएक्शन, एकदम आप महागठबंधन भूल जाइए थोड़ी देर के लिए, पॉलिटिक्स भी भूल जाइए, एक आम आंखों से आप देखते हैं कि वो चेहरा हो सकते हैं मुख्यमंत्री?
देखिए, ये शब्द ऐसा है कि जिस पर हमको कुछ नहीं बोलना चाहिए।
जी।
I must keep मम, क्योंकि बहुत अर्थ का अनर्थ लगता है।
हम्म।
हालांकि इस मन में हम बहुत पहले बोल चुके हैं।
नहीं, आपने कहा था कि आपसे पूछा नहीं गया है कि तेजस्वी को क्या चेहरा क्यों आप बना रहे हैं।
नहीं नहीं, ये तो ये तो अलग बात हुई, ये तो अलग बात हुई कि हम लोग महागठबंधन में पांच हैं, तो एक आदमी डिक्लेयर किया उनको कि हाँ साहब हम मुख्यमंत्री का कैंडिडेट होंगे।
हम्म। बिल्कुल, सिर्फ एक पार्टी। हम्म, हम्म।
हमारा यही कहना है, हम भी अगर व्यक्तिगत पूछा जाए तो हम कहेंगे तेजस्वी के बारे में कि वो मुख्यमंत्री का कैंडिडेट हो सकते हैं, लेकिन जब गठबंधन हम चलाए हैं तो सभी गठबंधन के लोग एक साथ मिलकर डिक्लेयर करेंगे, वो ना अच्छा होगा, हम यही कहते हैं।
हम्म। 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 जी।
लेकिन इसको आप लोग चैनल वाले लोग दूसरे ढंग से ट्विस्ट कर करके हमको है कि
नहीं, मैं, मैं, मैं और चैनलों को नहीं पता है, मैं इसलिए जानना ये चाह रही थी चूँकि वो डिप्टी सीएम के तौर पे रह चुके हैं और जो उनका अभी तक रूल रहा है, जितना उनके जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको मिली है, और इसमें ना तो आपको कहने में गुरेज होगा ना मुझे कहने में गुरेज होगा कि वो प्रतिपक्ष के, विपक्ष के नेता हैं, बावजूद इसके वो विधानसभा से गायब रहते हैं, इतने लांछन लगते हैं उनके ऊपर कि उनको आना चाहिए, मौजूद होना चाहिए, इसके बावजूद वो इन सब चीज़ों को सीरियस नहीं ले रहे हैं।
यही यही कारण है कि हम आ, नहीं ले रहे हैं वो अलग बात है। जिसके कारण हमने कहा था कि लालू जी अपने लंबे राजनीतिक जीवन में बहुत उत्थान पतन देखे, जीतन मांझी भी अपने जीवन में उत्थान पतन देखा, लेकिन हम लोग तो उस नदी के धारा से प्रेरणा लेते हैं कि प्रवाहित हो रही है धारा, बीच में अगर रोड़ा आ गया तो और ज़्यादा पावर से आगे उछल करके आगे मुँह बढ़ता है।
जी। हम्म।
हम लोगों को अगर कोई व्यवधान आ गया तो हम लोग उसको निगेटिविटी में नहीं लेते हैं, पॉजिटिविटी में लेकर और ताकत लगा के आगे बढ़ते हैं।
हम्म। हम्म।
ये अनुभव की बात है।
जी।
<coughs> ये अनुभव हमारे तेजस्वी प्रसाद के पास नहीं थी, जिसके कारण वो पाल असेंबली एक महीना छोड़ दिए।
हम्म।
यही हमने कहा था कि अनुभव की थोड़ी कमी है और नहीं तो उनको और ज़्यादा वेग से आगे बढ़ना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
सबको साथ था, हम लोग साथ देने वाले थे, लेकिन किसी कारण से वो नहीं आए, ये उनकी गलती थी, ये हम कहते हैं।
हम्म। हम्म।
रही बात मुख्यमंत्री का, तो व्यक्तिगत रूप में हम कहना चाहते हैं कि he is fit for being a मुख्यमंत्री, लेकिन जब हम गठबंधन में हैं तो सब में सब मिलके कहेंगे वो ना अच्छा होगा, एक एक कहने से तो नहीं होगा।
अच्छा, तो आपसे एक बार राय राय शुमार बिल्कुल
हमारा कंटेंशन सिर्फ यही है। अब इसी को आप लोग दूसरे ढंग से बताते हैं।
नहीं, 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 आप जो कह रहे हैं हम उसी पे हम कुछ नहीं कहेंगे।
हम्म।
आपने उनको फिट बताया है सीएम के तौर पे, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी होगा कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को उठाने में कहीं ना कहीं थोड़े से
तो पहले कह दिया कि अनुभव की कमी है, वो तो पहले कहिए दिया, हम उसको कितना रिपीट कराइएगा।
हम्म, हम्म। नहीं नहीं, ठीक है, आपने बताया।
और जेडीयू और बीजेपी का आप कैसा देख रहे हैं रिश्ता?
देखिए जे
क्योंकि आप nitish kumar से क्लोज है इसलिए मैं पूछ रही हूँ। आप nitish kumar के भी पॉलिटिक्स ऑफ नेचर से वाकिफ़ हैं, बीजेपी से भी आप वाकिफ़ हैं, चूँकि आप बीजेपी में कभी गए नहीं, हो सकता है वो विचारधारा आपको पसंद नहीं हो, लेकिन जेडीयू में आप जाके फिर निकले, वो वहाँ गए और डुबकी लगाए और फिर निकले हैं, तो वो नेचर ऑफ पॉलिटिक्स में क्या दिख रहा है?
नहीं नहीं, जेडीयू से निकलने का तो कोई सवाल ही नहीं था।
हम्म।
जेडीयू से अगर हमको मुख्यमंत्री पद से हटाने का जो उन लोगों ने कुप्रयास किया, अगर nitish kumar कह देते, हम इसको रिपीट किया है, कई एक बार आया है चैनल में कि मांझी जी अब हो गया, हम बनना चाहते हैं एक चीज़, और नहीं तो ये कह दे कि नौ महीना में आपने बड़ा गलत काम कर दिया, ये कह देते तो एक मिनट भी हम नहीं ठहरते, हम रिजाइन कर देते।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
तब फिर जेडीयू से अलग होने का कोई सवाल नहीं।
हम्म।
लेकिन जेडीयू ने तो एक तरह से बेइज्जत करके हमको फोर्स किया कि हम रिजाइन कर दें।
विश्वासघात जैसा शब्द देना चाहेंगे?
अब विश्वासघात की बात हम नहीं कहेंगे इस चीज़ को, विश्वासघात का क्या मामला है, मामला है वो हमको विश्वासघाती कहते हैं, क्योंकि वो कहे थे कि भाई रबर स्टैंप रहेगा, हम रबर स्टैंप नहीं रहे, हाँ हमने वो बात की तो वो कर सकते हैं, हमने नहीं कहा।
आपने आवाज़ बुलंद कर दी।
हम आज भी कहते हैं कि अगर कुछ भी हम हैं तो ये nitish kumar के चलते हैं, चाहे भले क्यों ना उन कहते हैं कि गलती से बना दिया हो, तो वो हैं।
जी।
और रही बात <coughs> भाजपा का, तो भाजपा से सैद्धांतिक मतभेद है।
हम्म।
सैद्धांतिक मतभेद यह है कि जब हम ये बात है, आज भी thanks देते हैं हम प्राइम मिनिस्टर को, इधर हमने नहीं मांगा है इस समय, लेकिन जब कभी भी हमने समय मांगा और नरेंद्र मोदी जी ने हमको समय दिया।
उन्होंने हम्म, हम्म।
एक समय तो ऐसा था कि बड़े मिनिस्टर राज्यपाल मांगे समय नहीं मिला, पार्लियामेंट का सेशन चल रहा था, हमने मांगा तो पार्लियामेंट में हमसे समय दिया।
हम्म, हम्म। अच्छा।
हमने उनको यही कहा था कि मान्यवर, शेड्यूल कास्ट के लोग कहता है कि भाजपा शेड्यूल कास्ट के विरोधी है, हम आपके पास हैं तो हमको लोग कहता है कि आप क्यों भाजपा के साथ हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम आपसे दो तीन काम चाहते हैं कराना।
हम्म, हम्म।
एक काम तो कि जुडिशियरी में आप आरक्षण का प्रोविज़न करा दीजिए, और दूसरी बात जो निजी क्षेत्र है उसमें आप आरक्षण कर दी दे दीजिए, और कॉमन स्कूलिंग सिस्टम लागू कर दीजिए।
हम्म। जी।
ये तीन काम कर देते हैं, हम आपकी पूजा करेंगे।
जी।
और ये कहा, कहते कहते तीन साढ़े तीन पौने चार साल हो गया, तो हम समझा कि अब लगता है कि ये लोग नहीं कुछ करेंगे।
हम्म। नहीं होगा। हम्म।
और इसी बीच में लालू यादव का मामला आया।
हम्म।
लालू यादव ने कहा भाई जी आप जो सोच रहे हैं हम ही करब, दूसरा कोई न करिए, आप हमारा साथ।
हम्म। हम्म।
तो उनका अपना मामला था, उसमें उपचुनाव था।
हम्म। हम्म।
अररिया का चुनाव अगर हम नहीं रहते तो नहीं जीतते।
जी।
जहानाबाद का उपचुनाव अगर हम नहीं रहते तो छत्तीस हज़ार वोट से नहीं जीतते।
जी।
वहाँ जीतते थे लोग दस ग्यारह हज़ार वोट से, और चीफ चीफ मिनिस्टर के खिलाफ लड़े थे तो छत्तीस हज़ार वोट, इसका मतलब हमने शो किया, हमारे आने से उनको फ़ायदा हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं ठीक है। हम्म, हम्म। जी।
और यही कहे कि हम करेंगे। आज सत्ता में नहीं है तो हमारे लिए लोग नहीं कर रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन हमारा समाज जो है, हमारा वोटर है, कहीं न कहीं उस समाज से थोड़ा सा अपना को किनारा रखना चाहता है। That is compelling me to be aloof from that very.
ऐसे आम तौर पे हम ये देखते हैं कि ख़त्म राजनेताओं पे होती है, लेकिन मेरा अगर व्यक्तिगत तौर पे आप माने कि एक राजनेता को बनाने के पीछे उनका घर सबसे बड़ा होता है। तो मैं एकदम आप पे ये जो हमारे बीच बातचीत रही वो ख़त्म नहीं करूँगी। मैं, इनका नाम शांति देवी है। एक चलते चलते बस छोटा, बतौर राजनेता ये ज़्यादा आपको अच्छे लगते हैं या घर में आम पति के तौर पे ये ज़्यादा अच्छे लगते हैं?
हमरा घर पर अच्छा लगते ज़्यादा।
आम पति के तौर पे, आम पिता के तौर पे अच्छे लगते हैं। तभी अच्छे लगते हैं। और जब ये ठाट बाट से दस बॉडीगार्ड लेकर चलते हैं तब कैसे लगता है?
बहुत अच्छा।
तब भी अच्छे लगते हैं।
हाँ।
तो एक आम गृहिणी है, इनका एक अपना मतलब पसंद है कि आम साधारण पति ज़्यादा अच्छा लगता है, वो राजनेता वाले भाषण देने वाले वो वहाँ अच्छे लगते होंगे। तो ये थे Jitan Ram Manjhi जो बने Jitan Ram Manjhi, जिन्होंने शुरुआत कांग्रेस के विचारधारा से की, बाद में ये जनता दल जाते हैं, वहाँ से फिर गाड़ी आगे बढ़ती है तो ये लालू प्रसाद यादव के साथ भी जाते हैं। उसके बाद बीच में एक मोड़ आता है कि nitish kumar को भी इनका साथ मिलता है, लेकिन nitish kumar को शायद ये विश्वास नहीं हुआ कि Jitan Ram Manjhi, जिस Jitan Ram Manjhi को उन्होंने एक रबर स्टैम्प के तौर पे इस्तेमाल उनको करना, वो इस्तेमाल नहीं हो पाएंगे, तब उनसे आप दरकिनार हो गए। इसके बाद आगे कहानी जाती है, ये अपने पार्टी खुद बनाते हैं, उन पार्टी का नाम है हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, और ये अब पूरे तैयारी के साथ भारत के लगभग हर राज्य में चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं Jitan Ram Manjhi. बहुत बड़े पर्सनालिटी। उम्मीद है आपको इनकी कहानी ज़रूर पसंद आई होगी और इस कहानी को आप सभी को बताएं ताकि हर कोई इनसे इंस्पायर हो, इनकी कहानी से सीख ले और ऐसा ही इंसान बनने की कोशिश करे। नमस्कार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं साउथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. South Care app, solution at your finger tips.